नमस्ते दोस्तों, तो आज फिर से मैं लेकर आई हूँ एक हाफ़ केजी का बर्थडे का ही केक है और ये रसमलाई फ्लेवर में हमारा केक बन के रेडी होगा। तो ये देखिए, इसके लिए मैंने यहाँ पर छः इंच के केक टिन में बेक किया है। 170 से 80 ग्राम प्रीमिक्स लेंगे तो आपका प्रॉपर हाफ़ केजी का केक बन के रेडी हो जाएगा। और एज़ यूजुअल, जैसा कि मैं पहले भी बताती आई हूँ कि मैंने जो है हमेशा जो है मैंने रसमलाई का केक जो है, रसमलाई फ्रेश लेकर आती हूँ, उसके बाद ही बनाती हूँ। तो ये मुझे आया था सुबह सुबह ऑर्डर, सुबह नहीं शाम को आया था, हाँ आज शाम को आया और नेक्स्ट डे मुझे देना था शाम को। और मुझे भी एक्चुअली थोड़ा सा काम भी था, तो मैंने इसे फटाफट से बना के फ्रिज में रख दिया था सेट होने के लिए। और कोई प्रॉब्लम नहीं आती कि हमारा केक केक जो है केक में क्रैक्स आ जाते हैं। बहुत सारे लोगों की कंप्लेन ये होती है कि हमारे केक में क्रैक आ जाते हैं, तो देखिए केक में क्रैक तभी आते हैं और जब आपने उसकी सोकिंग जो है थोड़ी कम की है, आपका स्पंज जो है थोड़ा सा हार्ड है। और तीसरा क्रैक तब भी आता है जब आपने केक को तीन चार दिन तक फ्रिज में रखें, उससे पहले तो क्रैक नहीं आएगा। और हाँ, कभी भी आप केक को पैक करके रखते हैं तो आपको हमेशा पैक करके ही रखना है, खुले में नहीं रखना है, क्योंकि अगर खुले में रखेंगे आप अपने केक को तो मॉइस्चर धीरे-धीरे जाता है केक का, तो फिर क्रैक्स आते हैं। तो ये चीज़ आप सो देख लीजिए कि जब भी आप देखिए कि आपके क्लाइंट को कब केक चाहिए, तो उसके हिसाब से जो है आप अपने केक को पैक करके फ्रिज में रख सकते हैं। और मोस्टली मैं यही करती हूँ, जब भी मुझे लगता है कि छः सात घंटे हैं केक ले जाने में, तो मैं हमेशा जो है केक को डब्बे में पैक करके ही रखती हूँ। और ये देखिए, मैं रसमलाई लेकर आई थी और इसे अच्छे से स्प्रेड करूँगी चारों तरफ, ताकि जब एक भी बाइट कोई ले ना इंसान, तो उसके हर एक बाइट में उसको रसमलाई मिले। और ये देखिए, थोड़े से मैं यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स भी डालूंगी और यहाँ पर मैंने आलमंड और पिस्ता लिया है। वैसे तो आप इसमें चाहें तो और भी बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं, काजू डाल सकते हैं, बहुत कुछ है डालने को, लेकिन आपको उसके हिसाब से इसकी प्राइसिंग भी रखनी होगी। और मैं जो है इसका 500 चार्ज करती हूँ, आप इसे 550 में भी सेल कर सकते हैं, क्योंकि देखिए इतना ज़्यादा मैंने इसमें ड्राई फ्रूट डाला है तो चार्जेस तो इसके रहेंगे। और हाँ, पहले जब मैं रसमलाई लेकर आती थी तो सच में उसमें होते थे अच्छे खासे चिरौंजी होती थी, थोड़े से पिस्ता होते थे, तो मुझे डालने की ज़रूरत नहीं होती थी। लेकिन अभी क्या है कि ड्राई फ्रूट्स नहीं होते हैं रसमलाई में, तो मैं मैं जो है ऊपर से थोड़ा सा डाल देती हूँ।
तो ये देखिए मैं किस तरीके से इसे फैला रही हूँ और आपको भी जो है ऐसे ही फैला के काम करना है ताकि हर एक बाइट में टेस्ट आए। और हाँ, अगर आपके पास रसमलाई एसेंस है, वैसे तो मेरे पास भी है, मैंने स्पंज में डाला है, आप क्रीम में भी रसमलाई एसेंस डाल सकते हैं, पर मैंने इसमें टू बी ऑनेस्ट नहीं डाला है। और ये देखिए सबसे नीचे वाला पार्ट जो है ना हल्का सा यहाँ पर गोल्डन हो चुका है, पर फिर भी इसका टेस्ट बिल्कुल भी ख़राब नहीं लगेगा क्योंकि देखिए ये जला नहीं है, हल्का सा रेडिश हो गया है, एक्चुअली थोड़ा सा एक्स्ट्रा बेक हो गया है, पर कोई बात नहीं, इससे टेस्ट में तो बिल्कुल फ़र्क नहीं पड़ने वाला। और आप टाइम देखिए, मुझे जो है इस केक को शाम को छः बजे तक देना था और मैं जो है अभी दो बज के दस मिनट हो रहा है और मैं फटाफट से इसे करके फ्रिज में रख दूंगी, बॉक्स में पैक करके, और कुछ भी क्रैक्स नहीं आएंगे। और इतनी जल्दी तो क्रैक देखिए नहीं आते हैं, अगर आपने बिल्कुल भी सोक नहीं किया है ना केक को, तभी जाके आपके केक में क्रैक्स आएंगे। और बहुत सारे लोग ये भी कहते हैं कि मैम जो बेकरी में केक बनता है उनको तो सोकिंग भी नहीं करते। तो देखिए वो बहुत दिनों का स्पंज बना के रखते हैं तो उसमें एक खुद ही मॉइस्चर आ जाता है। जनरली मैंने देखा है कि आप देखना, कभी ध्यान देना, वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है क्योंकि उसमें मॉइस्चर बहुत ज़्यादा आ जाता है। ये चीज़ मैंने एक दो शेफ़ से भी सुना, मैंने यूट्यूब पे वीडियोस देखे थे और कभी मैं मौका मिलता है तो कुछ क्वेश्चन भी पूछती हूँ उनसे, तो उन्होंने यही कहा कि, कहा नहीं, मैंने देखा कि बहुत ज़्यादा उसमें सॉफ्टनेस थी। और एक शेफ़ ने तो ये भी कहा कि देखिए मैं सोक नहीं करता, लेकिन जब क्लाइंट का एक बार उनको फीडबैक आया कि केक थोड़ा ड्राई था, तो तब से उन्होंने सोकिंग हल्की चालू कर दी थी। तो इस तरीके से हमें काम करना है कस्टमर के फीडबैक के अकॉर्डिंगली। और देखिए उनका जो केक होता है ना, न्यूट्रल जेल से कवर होता है, तो केक में क्रैक कभी नहीं आएगा क्योंकि जेल से कवर है। और क्रैक अगर अंदर भी रहेगा तो सामने से तो बिल्कुल नहीं दिखेगा। और देखिए मेरे पास क्रीम जो है अभी लिमिटेड ही मैंने व्हिप की थी, क्योंकि अगर कभी बच जाए ना तो सच में क्या करें उस क्रीम का, ऐसा सोचना पड़ जाता है। तो मैं क्या कर रही हूँ अभी, सबसे पहले मैं यहाँ पर रोज़ बना ले रही हूँ, क्योंकि केक का नो डाउट कि ओवरवेट तो हो ही जाएगा क्योंकि ये रसमलाई से बना हुआ है। तो मैं अभी रोज़ फ्लावर्स बना के इसे फ्रीजर में रख दूँगी सेट होने के लिए, और उसके बाद जो है ना मैं अपने फाइनल केक की आइसिंग करूँगी। इससे बेनिफिट ये है कि आपको जो डेकोरेशन करनी है वो आपकी डेकोरेशन हो जाएगी, और जितनी क्रीम बची है उसी हिसाब से मैं अपने केक की फाइनल आइसिंग करूँगी। तो ये देखिए बस इतनी ही क्रीम बची है मेरे पास और इसी से हमारी केक की फाइनल आइसिंग होगी। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो कि <laughs> मुझे किसी ने बताया नहीं है, मैंने खुद ऐसे सोच-सोच के और करते-करते थोड़ा-सा नॉलेज हो ही जाता है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर थोड़ा-सा येलो कलर डाला है। कस्टमर की कोई डिमांड नहीं थी, उन्होंने कहा कि आप तो खुद ही अच्छे-अच्छे डिज़ाइंस डालते हो, तो आप जो है अपने हिसाब से डाल दो। और उनके हस्बैंड का बर्थडे था। तो फिर क्या था, मैंने कहा रसमलाई केक है तो थोड़ा-सा रसमलाई तो होना ही चाहिए, रसमलाई वाला कलर केक में, तो इसलिए जो है मैंने यहाँ पर थोड़ा सा येलो कलर का यूज़ किया है। और ये देखिए बस किस तरीके से मैं इसे कवर कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा क्रीम भी यूज़ मत कीजिए, क्योंकि क्रीम क्या होता है ना, मोस्टली देखो आपने नोटिस किया होगा कि लोग फेंक देते हैं, क्योंकि अगर ओवर क्रीम हो जाती है तो। और सच में मतलब जो मैं क्रीम यूज़ करती हूँ ना, टेस्ट तो बहुत अच्छा है, मेरे कस्टमर खुद ही मुझे फीडबैक देकर जाते हैं। फ्रेशनेस की तो क्या कहने, मतलब हम फ्रेश ही बनाते हैं। मैं क्या, हर होम मेकर फ्रेश बनाता है तो फ्रेश तो होता ही है, तो टेस्ट तो उसमें वैसे ही आ जाएगा। लेकिन जब आप क्रीम भी अच्छी क्वालिटी का यूज़ करते हैं तो आपके केक का जो टेस्ट है ना, चार गुना से भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ये चीज़ आप नोटिस कर, नोटिस नहीं, ये चीज़ आप हमेशा अपने केक में लाइएगा कि अच्छे क्वालिटी की क्रीम को यूज़ कीजिएगा। मार्केट में कई तरह के आपको क्रीम मिल जाएंगे, लेकिन आपको देखना है कि प्रीमियम वाला हमेशा आप क्रीम खरीदिएगा। हर एक ब्रांड में आपको नॉर्मल वाली क्रीम मिलेगी और एक प्रीमियम वाली मिलेगी, तो आप हमेशा प्रीमियम वाला ख़रीदना, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा और क्लाइंट भी आपको अच्छा फीडबैक दे के जाएगा। तो बस ये देखिए मैं किस तरीके से इसे क्लीन कर रही हूँ, और ये बहुत ही अच्छा तरीका है। और इस तरीके से जब आप अपने केक को क्लीन करेंगे ना, तो आपकी केक जो प्रॉपर स्ट्रेट बनती है। ये देखिए बस इसे अच्छे से क्लीन कर लेना है और ये देखिए बस बहुत ही अच्छे तरीके से क्लीन हो जाएगा। और मैंने बताया था ना कि जब तक मैं ओ एच पी शीट से इसे क्लीन ना करूँ, मुझे सेटिस्फैक्शन ही नहीं मिलता है, क्योंकि उससे बहुत ही अच्छी क्लीनिंग होती है, फिनिशिंग तो इतनी अच्छी आती है कि मतलब मैं बता नहीं सकती। और अभी जो भी मेरे केक देखते हैं, जब भी मैं स्टेटस पे लगाती हूँ या हमारी जो व्हाट्सएप की ग्रुप है उसमें मैं शेयर करती हूँ, तो बहुत लोगों को पसंद आता है ये चीज़। तो उनको यही चीज़ लगता है कि हाँ, आपके जो केक में है ना फिनिशिंग बहुत अच्छी होती है। तो इससे जो है लोगों का अट्रैक्शन बढ़ता है और लोग आपके पास आते हैं। अभी मैं बता नहीं सकती, रिसेंटली मेरे पास एक फ्रेंड ने अपनी फ्रेंड को दिया था, उनको सरप्राइज़ बर्थडे दिया था, पार्टी। तो हुआ यूँ कि वहाँ पर तीन चार फ्रेंड्स थे और आप बिलीव नहीं करोगे कि एक बार जब उन्होंने मेरा केक खाया तो उसके बाद से वो चार पांच जो भी फ्रेंड्स थे मुझे नहीं पता, उसमें से अभी जो है सारे मेरे जो है कस्टमर बन गए हैं।
तो ऐसे ऐसे करके और मुझे ऑर्डर्स भी आए, मैंने केक शेयर भी किया है वो वाला और आगे मैं फिर शेयर करूँगी। वो आई मेरे पास कि मेरा ही बर्थडे सरप्राइज़ मुझे फ्रेंड ने दिया था और आपका केक बहुत अच्छा लगा। फिर वो जो है अपनी एनिवर्सरी के लिए केक लेकर गई। तो ऐसे ऐसे कस्टमर्स जो हैं बन जाते हैं। तो जब आपका टेस्ट अच्छा होगा ना तो कस्टमर बनते देर नहीं लगेगा। लेकिन हाँ, एक चीज़ आप ये करना कि जितने भी आपके कस्टमर्स बनते जाते हैं आप उनके नंबर जो है मोबाइल में सेव करना, ताकि जब भी आप स्टेटस लगाते हैं अपने मोबाइल में तो क्या होगा कि उनको भी दिखेगा, अच्छा ये भी उनको आता है, अच्छा वो भी उनको आता है, अच्छा ये फ्लेवर भी होता है। तो इस तरीके से आप अपने स्टेटस में भी ज़रूर लगाएँ और उन्हें भी दिखेगा तो आगे भी वो ऑर्डर देंगे। तो ये देखिए मुझे कुछ तो अलग करना था, तो बस यहाँ पर मैंने थोड़ा सा इस तरीके से लगाया और बस इसकी फिनिशिंग कर देनी है। एक्चुअली छोटे केक में इस तरह की फिनिशिंग में थोड़ी सी दिक्कत आती है, लेकिन आ, मैं शुरू में नहीं करती थी इस तरीके की डेकोरेशन, लेकिन अभी थोड़ा सा मुझे लगता है कि मैं कर पाऊँगी तो फिर मैं इसे इस तरीके का करती हूँ। और देखिए जब कस्टमर कोई डिमांड नहीं करे ना तो आप थोड़ा सा ट्राई मार लिया करो। इससे क्या होता है अगर कुछ ये कुछ का कुछ बन जाए, मीन्स आपने सोचा मैं ऐसे बनाऊंगी और बन कुछ और गया, तब भी जो है कस्टमर को कुछ पता नहीं चलेगा और डिज़ाइन जो है आपकी हमेशा अलग ही रहेगी। तो मैं हमेशा जो है यही करती हूँ, मैं जो सोच लेती हूँ कि आज कुछ अलग सा ही करके देना है तो उस तरीके को ट्राई ज़रूर कर लेती हूँ, ताकि एक अपना भी ट्राई हो जाएगा, प्रैक्टिस हो जाएगी और बन गया अच्छा तो दिखाने के लिए भी कि हाँ चलो ये भी आप बना सकते हो, आपके कस्टमर्स को, आपके क्लाइंट्स को पता चलेगा। तो बस ये देखिए फिनिशिंग हमारी अच्छे से हो गई है और बस यहाँ पर मैं फ्लावर्स रखने की रख लूँगी। ये देखिए ये जब स्टिफ हो जाते हैं फ्रीजर में रखने से ना तो आपको आ, मतलब बहुत ही इजी हो जाता है रखना। तो ये देखिए मैं तीन फ्लावर्स यहाँ पे रख दूँगी और कुछ लीव्स भी बनाऊँगी। जो क्रीम रेड वाली बची थी उसी में मैंने थोड़ा सा ग्रीन कलर मिलाया और उसके बाद हमारा लीफ के लिए रेडी हो गया था क्रीम। और देखिए मास्टर शेफ का जो कलर है ना बहुत ही बढ़िया है, मतलब क्रीम जो है ना कड़वी नहीं होती, ये चीज़ मैंने नोटिस किया है। तो मैंने अभी सिर्फ दो कलर लेकर आई हूँ और आगे हाँ लेकिन कॉस्टली बहुत है, तो आप जो है ना वो कलर ट्राई करना, कितनी भी ज़्यादा डाल लो कड़वी बिल्कुल क्रीम नहीं होती। लेकिन हाँ दूसरे क्रीम्स को क्रीम कलर को डालोगे तो कड़वी हो जाती है, ये चीज़ मैंने नोटिस किया है। तो ये देखिए मुझे लगा कि रसमलाई केक है तो थोड़ा सा रसमलाई भी रख देती हूँ और ये देखने में खूबसूरत लग रहा था, बेकार तो बिल्कुल नहीं लग रहा था। और जैसा कि मैंने बताया कि इसे मैंने 500 चार्ज किया था और आप कितना चार्ज करते हो इस तरीके का केक का मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और ये देखिए लीफ जब तक ना बने ना केक रोज़ फ्लावर का लुक नहीं आता। तो हमारा केक जो है देखिए तीन बजे तक कंप्लीट हो चुका है और इसे मैं पैक करके रख दूंगी, जब भी क्लाइंट आएंगे उन्हें डिलीवर कर दिया जाएगा।
तो आई होप कि आज की मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, केक डेकोरेशन भी अच्छा लगा होगा। तो ऐसी नई नई रेसिपीज़ के लिए, केक डेकोरेशन के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और बस उनकी डिमांड थी कि यहाँ पर एक पापा लिखा होना चाहिए, तो वो भी मैंने लिख दिया है। तो ये रहा केक का फाइनल लुक। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया लेके, कुछ नया करने के लिए। तब तक के लिए बाय बाय।